गर्मा गर्म और क्रिस्पी प्याजी खाने का बात ही कुछ और है, और इसके साथ आपको अगर चाय और चटनी मिल जाए तो क्या कहने हैं। जी हाँ दोस्तों, एक सिंपल सा इंग्रेडिएंट मैंने इसमें डाला है और प्याजी बहुत ही क्रिस्पी बनता है, बहुत टेस्टी बनता है, बनाना बहुत आसान है हमेशा की तरह। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। मैं हूं पिंकी और आपका My Kitchen में स्वागत है। यहाँ पे हम ले लेंगे एक बोल, बोल में ले लेंगे 3 से 4 स्लाइस किया हुआ Onion. मैंने 3 से 4 ही Onion लिया है, यानी कि प्याज लिया है। आप अपने फैमिली मेम्बर के अकॉर्डिंगली घटा या बढ़ा सकते हैं। इसी के साथ हम ले लेंगे यहाँ पे हरी मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप हरी मिर्च को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब डाल देंगे यहाँ पे लहसुन और अदरक को ग्रेट करके, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो ज़रूर डालिएगा अदरक लहसुन। अब डाल देंगे हम यहाँ पे नमक स्वाद के अनुसार। नमक पहले डाल देंगे ताकि प्याज जो है वो पानी को रिलीज़ कर दे, इसके वजह से जो हम besan डालेंगे उस वो कम लगेगा, तो इसलिए हम सब चीज़ों को डाल देंगे। हल्दी डाल दीजिए, थोड़ा सा red chilli डाल दीजिए, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली घटा या बढ़ा करके डाल सकते हैं। अब इसी के साथ हम डाल देंगे मंगरेला और अजवाइन। मंगरेला अजवाइन को हाथों से क्रश कर दीजिएगा ताकि टेस्ट जो है और बढ़ जाए, इससे टेस्ट बढ़ कर आता है तो इसे क्रश करके ही डालिएगा। अब इसे अच्छे से मिला देंगे। जी हाँ दोस्तों, बहुत अच्छे से मिक्स करिएगा ताकि सारा जो मसाला हमने डाला है वो प्याज में अच्छे से चला जाए, उसका टेस्ट अच्छे से आ जाए और वाटर जो है रिलीज़ करेगा। तो इसे हमें मिला देना है। मिला देने के बाद हम 5 मिनट के लिए इसे रहने देंगे। 5 मिनट के बाद आप देखेंगे कि ये थोड़ा सा वाटर रिलीज़ कर दिया। बहुत प्याज ज़्यादा वाटर रिलीज़, रिलीज़ कर सकता है, बहुत बहुत प्याज थोड़ा कम करेगा। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिलीज़ नहीं किया। अब हम यहाँ पे डाल देंगे besan. बहुत ज़्यादा besan का इस्तेमाल मैंने नहीं किया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। besan को प्याज में अच्छे से मिला दीजिए, ये अच्छे से बाइंड हो जाता है। पानी बिल्कुल मत डालिएगा, अगर बहुत सूखा रहे तो हल्का सा छिटा पानी का मार सकते हैं, वैसे पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे। ये देखिए, बिल्कुल नहीं पड़ी पानी की ज़रूरत। अब हम यहाँ पर डालेंगे हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट, ये है चावल का आटा। इसी के वजह से प्याजी जो है वो बहुत ही क्रिस्पी बनता है और इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है। तो आप उसे डाल दीजिए और फिर हम इसे मिला देंगे। यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी यूज़ कर सकते हैं अगर पानी का रिक्वायरमेंट हो, नहीं हो तो आप नहीं कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ली, ली हूँ पानी और इसको हम अच्छे से मिला देंगे। ये देखिए, बहुत अच्छे से बाइंड हो जाता है, बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो ये मैंने मिला दिया है, अब आप देख सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर डाला है धनिया पत्ती। धनिया पत्ती ढेर सारा डालिए, आपके पास है तो बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। और फिर इन सबको हम मिला देंगे। दोस्तों ये बहुत अच्छी सी रेसिपी है। रेसिपी अगर पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा और हाँ, लाइक comment करना मत भूलिएगा और मुझे फॉलो कीजिएगा इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे। अब चलते हैं हम नेक्स्ट प्रोसेस में।
तो इसे मैंने 5 मिनट के लिए छोड़ दिया था। अब हम एक तरफ तेल को गर्म करेंगे और उसमें हमें डीप फ्राई कर लेना है। आप चाहे तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं डीप फ्राई कर रही हूँ, इसे क्रिस्पी ज़्यादा बनता है। तो पकौड़े को हम गर्म तेल में डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने दीजिएगा, तभी पकौड़ों को आप डालिएगा, यानी कि प्याजी को डालिएगा। अब हमें इसे दोनों तरफ से पलटते हुए रेड और क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। फ्लेम को मीडियम रखिएगा, हाई फ्लेम में मत बनाइएगा, मीडियम में बनाइएगा तो ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा ये pakora. और इसे अपने अकॉर्डिंगली गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लीजिएगा। फ्राई होने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे टिश्यू पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें हम एक्स्ट्रा ऑयल को निकाल देंगे। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप टिश्यू पेपर का इस्तेमाल कीजिए, मैंने किया है। इससे क्या होता है कि एक्स्ट्रा ऑयल जो है, यानी कि एक्स्ट्रा तेल जो है वो निकल जाता है। तो ये मैंने पकौड़ों को निकाल लिया, प्याजी को निकाल लिया है। अब हम सेम तरीके से बाकी प्याजियों को भी तल लेंगे और फिर हम इसे दोनों तरफ से गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्राई कर लेने के बाद इसे भी हम निकालेंगे। तो गर्मा गर्म प्याजी बनकर बिल्कुल तैयार हो जाता है। और गर्मा गर्म सर्व कीजिए चाय के साथ, चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ। देखिए कितना अच्छा सा टेक्सचर आया है, उतना ही अच्छा सा कलर भी है और खाने में भी उतना ही मज़ेदार है। तो आप इसे ज़रूर बनाइए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हाँ दोस्तों, कमेंट करना मत भूलिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.